ये जो है एक अंग है और आर्टिकल 81 इक्यासी में लोकसभा का उल्लेख मिलता है। लोकसभा को निम्न सदन के नाम से भी जानते हैं और लोकसभा को अस्थायी सदन भी कहा जाता है, ठीक है। लोकसभा जो होता है यह जनता का सदन भी कहलाता है। इसमें जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुनकर प्रतिनिधि जाते हैं, जिसे एमपी कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो होते हैं, और सांसद भी हिंदी में कहते हैं, ठीक है। लोकसभा का गठन जो हुआ था हमारे देश में उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया था और लोकसभा के सदस्यों के लिए योग्यता का भी चर्चा किया गया है। कोई भी लोकसभा का चुनाव लड़ेगा तो कम से कम उसका न्यूनतम उम्र का उल्लेख है 25 वर्ष, अधिकतम का कोई चर्चा नहीं है। अगर कोई व्यक्ति जो है लोकसभा जो सदस्य जितने बार इच्छा करे उतने बार वह बन सकता है, जितने निर्वाचित होने पर उनका निर्वाचन होता है। लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन था, हालाँकि दो एंग्लो इंडियन को हटा दिया गया है, तो अब कितना हो गया है, 550 हो गया है। और इन 550 में से 530 भारत के 28 राज्य से निर्वाचित होते हैं जनता के द्वारा। बाकी जो और तेरह कितना बाकी कितना हो गया, कितना और पाँच सौ तैंतालीस ना, यानी बाकी जो होंगे वह आपको मनोनीत करते हैं कौन, राष्ट्रपति, ठीक है। बाकी जो हो गया मनोनीत करते हैं। तो ये आपको मनोनीत राज्यसभा और लोकसभा दोनों मिलाकर, लोकसभा में जो एंग्लो इंडियन करते थे वो तो समाप्त हो गया है, तो राज्यसभा में ही बारह सदस्य मनोनीत करते हैं। और लोकसभा के प्रति चर्चा करें तो लोकसभा में किसी भी राज्य से उसके जनसंख्या के अनुकूल या अनुपात ही चुनकर आते हैं। भारत के सबसे ज़्यादा जो लोकसभा सदस्य जहाँ से आते हैं उस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। हम लोग के बिहार में कितना है, चालीस है, ठीक है ना। यूपी में कितना है, अस्सी गो, अस्सी गो है, ठीक है। और बिहार में चालीस गो, ठीक है। लोकसभा का <clears throat> जो कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का होता है और <clears throat> इसके लोकसभा में सदस्यों की संख्या 2026 तक
निर्धारित किया
निर्धारित किया गया है कि वही रहेंगे, ठीक ना, उससे ज़्यादा नहीं होंगे।
नहीं रहेंगे।
यह 2001 के संसद के द्वारा जो चौरासीवें एट्टी फोर चौरासीवें संविधान संशोधन जो हुआ था, उसके तहत यह तय किया गया था कि 2026 तक लोकसभा में सदस्यों की संख्या वही रहेगा, जितना है उतना, उसके बाद ही सोचा जाएगा।
बदलाव नहीं होगा।
लोकसभा के सदस्यों को वोटिंग करने का अधिकार सभी वयस्क को होता है, जिनकी उम्र 18 वर्ष की प्राप्ति हो जाती है, ठीक है। और लोकसभा में पहले जो वोट, लोकसभा या किसी भी वोट देने का अधिकार वयस्कों का पहले इक्कीस वर्ष था। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा उसे घटाकर 18 वर्ष किया गया। सब हाँ उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी में घटाकर 18 वर्ष किया गया।
उन्नीस अठारह ना अठारह वर्ष। इक्कीस से अठारह वर्ष।
मैं तो वही ना बोल रहा जी, कहाँ सुन रहे हो, ठीक है। आ, हमारे लोकसभा अब तक आठ बार भंग हुआ है। लोकसभा जो है पाँच वर्ष कार्यकाल का अवधि होता है, लेकिन इस इसे पहले भी भंग किया जा सकता है राष्ट्रपति महोदय के द्वारा। किस अनुच्छेद के तहत? पचासी के तहत लोकसभा भंग होता है। अब तक आठ बार लोकसभा भंग हो चुका है, ठीक है। अब देखो कुछ इसमें है कि सबसे अधिक मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र कहेगा तो बाहरी दिल्ली है। दिल्ली में एक लोकसभा संसदीय क्षेत्र का नाम है बाहरी दिल्ली। सबसे अधिक वहाँ जनसंख्या उस बाहरी दिल्ली संसदीय क्षेत्र में है। सबसे कम मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र कहेगा तो लक्षद्वीप, जो एक केंद्र शासित प्रदेश है। क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा कहेगा तो लद्दाख, और सबसे छोटा कहेगा तो चांदनी चौक, वही दिल्ली का चांदनी चौक जो सबसे महंगा वहाँ पर <clears throat> जगह मिलता है, ठीक है। लोकसभा में अनुसूचित जाति और जनजातियों का भी उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद 330 और 332 में अनुसूचित जाति और जनजातियों का चर्चा किया गया है, संरक्षण की चर्चा किया गया है। यह प्रत्येक 10 वर्षों के लिए किया गया है। 10 वर्ष में इसे संशोधन करके उसकी संख्या में वृद्धि कमी करने का अधिकार सांसद को होता है, ठीक है। और ये भी है कि लोकसभा को चलाने के लिए एक लोकसभा अध्यक्ष की आवश्यकता होता है, जो साधारण बहुमत के द्वारा, साधारण चुनाव के द्वारा लोकसभा सदस्यों में से कोई एक उसे चुने जाते हैं।
लोकसभा अध्यक्ष की पद और उनके कार्यों का उल्लेख आर्टिकल 93 अनुच्छेद तिरानवे में है। लोकसभा में से ही कोई सदस्य को साधारण मत से वोट देकर चुन लिया जाता है। हालाँकि ये परंपरा रहा है कि जिसका सरकार होती है लोकसभा उसी का होता है, क्योंकि जिसका सरकार होने का अर्थ हुआ ज़्यादा उसके पास मत है और ज़्यादा जिसके पास मत है वही ना जीतेगा। समझ में आ रहा है, वही ना जीतेगा। तो इसे लगभग चलता आ रहा है। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष का नाम था जीवी मावलंकर। गणेश वासुदेव मावलंकर को बनाया गया था पहली बार उन्नीस सौ बावन की बात है। और उस समय एक, उस समय क्या संविधान में एक उपाध्यक्ष पद का भी उल्लेख है, जो प्रथम उपाध्यक्ष थे, जिसका नाम था डॉक्टर अनंत सन्यान। ठीक है, सबसे लंबे समय तक लोकसभा कोई अध्यक्ष बना है तो वह है बलराम जाखड़। सबसे अधिक समय तक इनका कार्यकाल रहा है। ठीक है, और चलिए लोकसभा को भंग करने का अधिकार जो है अनुच्छेद पचासी के तहत राष्ट्रपति को है। अब तक आठ बार हो चुका है भंग। उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार भंग हुआ था, आप जानते हो, सत्तर में जानते हो, सत्तर के बाद सतहत्तर, उनासी, चौरासी और नवासी, इक्यानवे, संतानवे, निन्यानवे, अब तक आठ बार लोकसभा को भंग किया गया है। ठीक है, लोकसभा के कार्यकाल एक वर्ष के लिए एक बार में बढ़ाया जा सकता है। लोकसभा के कार्यकाल को एक एक वर्ष के लिए बढ़ाकर छः वर्ष किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। फिर बाद में इसे लोकसभा के कार्यकाल को कहा गया कि पाँच वर्ष ही रहेगा और लोकसभा के कार्यकाल दो बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। लोकसभा की बैठक एक वर्ष में कम से कम दो बार होना चाहिए, ठीक है ना। और इस बैठक की अध्यक्षता लोकसभा स्पीकर करता है, लोकसभा अध्यक्ष करता है। कभी-कभी संयुक्त बैठक होती है लोकसभा राज्यसभा की, तो संयुक्त बैठक का उल्लेख अनुच्छेद 108 में है, ठीक है, जिसको राष्ट्रपति महोदय बुलाते हैं और अध्यक्षता कराते लोकसभा अध्यक्ष है, ठीक है। अनुच्छेद 100 के तीन के तहत में अगर लोकसभा अध्यक्ष को मत देना हो किसी निर्णायक मत के लिए तो वह अपना प्रयोग मत का कर सकता है, आर्टिकल हंड्रेड का थ्री के तहत, ठीक है। तो ये लोकसभा की कहानी है, लोकसभा में इत्यादि यही तो है लोकसभा में।